एक होश है और एक बेहोशी है। जितने भी कर्म आपने होश के साथ किए हैं उतना आपको दुख, चिंता, बेचैनी और bandhan कम है। जितनी बेहोशी में किया है उतने सब पाप की लिस्ट में आ गए। पाप भी यदि आप पुण्य के लिए करते हो तो वो पाप भी पुण्य हो जाएगा अगर आपने होश के साथ किया है। बहुत चीज़ें आपने सोची होंगी करने की, पर आप कर नहीं पाते। बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो आप नहीं करना चाहते और आप कर लेते हैं। होता है ना ऐसा? होता है। कुछ चीज़ें आपको करनी पड़ी इसीलिए आपने कर ली, ठीक है। और कुछ चीज़ें आपसे हो गई, जो हो गई वो गलती है, जो करनी पड़ी वो होश है। एक होश है और एक बेहोशी है। जितने भी कर्म आपने होश के साथ किए हैं उतना आपको दुख, चिंता, बेचैनी और bandhan कम है। जितनी बेहोशी में किया है उतने सब पाप की लिस्ट में आ गए। कर लिया, सोचे समझे बिना कर लिया। कुछ आपको करना पड़ा। पाप भी यदि आप पुण्य के लिए करते हो तो वो पाप भी पुण्य हो जाएगा अगर आपने होश के साथ किया है। होश के साथ, जागृतता के साथ। अभी हम लोग ना मर के करते हैं, बस बहाव आया, आवेग आया, चाहे वो काम का है चाहे वो क्रोध का है, हमने कर लिया। पर हमने क्यों किया, हमें क्यों करना है, इसके विचार के साथ अगर हम करते हैं तो हम पाप नहीं वरन पुण्य करते हैं। मैंने, मुझे गुस्सा आया और मैंने किसी को डांट दिया, ठीक है। अगर मुझे गुस्सा आया और उस गुस्से से प्रेरित होकर या किसी को नीचा दिखाने की भावना से अगर मैंने गुस्सा किया तो मेरा दिल बेचैन होगा, मुझे लगेगा मैंने गलत कर दिया, मैंने पाप कर दिया, बड़ा दुख होगा मुझे। पर अगर मेरा विचार ये है कि उसका हित हो रहा है इसीलिए मुझे डांटना है, तो वो भी फ्री है, मैं भी फ्री हूँ, मेरा वो कर्म भी पुण्यदायी है।